Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। बात करेंगे कट ऑफ की। Final cut off है JE (Electrical) आठ सौ उनतीस जो पोस्ट कोड है उसका जो रिजल्ट है, je final result वो आने वाला है। तो सबको रिजल्ट का वेट है और साथ में एक ये संशय है कि इसकी जो कट ऑफ है वो कितनी रहने वाली है, तो हम आज उसी पे बात करने वाले हैं। और साथ ही साथ इस पे हम बात करने वाले हैं कि इसकी जो salary है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे कितनी रहने वाली है और जब आप रेगुलर हो जाएंगे तो आप, आपकी salary कितनी रहेगी और जो इसका रिजल्ट है वो कब आने वाला है। तो इन सभी पे बात करेंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हर, हमारी हर वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो बात करेंगे कट ऑफ की। हैंड राइटिंग पे ना जाएँ, हैंड राइटिंग थोड़ी गंदी है। तो बात करेंगे इसमें सबसे पहले जो जनरल की कितनी पोस्टें थी और ईडब्ल्यूएस की कितनी थी, कैटेगरी वाइज हम पोस्टें जानेंगे। तो जनरल की इसमें 57 पोस्ट थी, ईडब्ल्यूएस की 26, एससी की 28, बीपीएल की 5, एसटी की 6, एसटी बीपीएल की 1, ओबीसी की 23 और ओबीसी बीपीएल की 4 और डब्ल्यूएफएफ की भी इसमें एक एक दो दो पोस्ट थी। तो टोटल आपकी 156 पोस्ट थी जिस पे आपकी पोस्ट होने वाली है, भर्ती होने वाली है। ठीक है, तो हम आगे बात करेंगे इसकी क्या je final cut off रहने वाली है। तो अगर हम इसके एग्ज़ाम की बात करें तो जो इसका एग्ज़ाम था वो काफ़ी टफ नहीं था, मॉडरेट लेवल का था वो आपका। तो इसमें मॉडरेट लेवल के एग्ज़ाम होने पे आपकी जो कट ऑफ है वो थोड़ी हाई रहने के चांसेस है। तो इसमें जो आपकी कट ऑफ रहने वाली है, जनरल की जो कट ऑफ है वो जो हमने सोर्सेज के माध्यम से जो डाटा इकट्ठा किया, स्टूडेंट से भी पूछा, तो एनालिसिस करके हमें, हमने ये पाया है कि जो इसकी जनरल की कट ऑफ है वो आपकी 63 से 67 के बीच में रहने वाली है। ये थोड़ी हाई इसलिए रहने वाली है क्योंकि आपको पता है इसमें जितनी भी यूआर कैटेगरीज होती हैं आपकी, उससे शिफ्टिंग हो जाती है ऊपर आपकी जनरल कैटेगरी के लिए, तो इससे आपकी जो जनरल कैटेगरी है वो, वो थोड़ी उसकी कट ऑफ हाई रहती है। तो इसकी जो है 63 से 67 के बीच में रहने वाली है। इसमें आप 2 मार्क्स प्लस माइनस कर सकते हैं। और अगर हम बात करें ईडब्ल्यूएस की तो वो 56 से 58 के बीच में रहने वाली है। एस सी यू आर की बात करें तो 57 से 59 के बीच में ये रहने वाली है। इसमें पोस्ट ठीक है तो 57 से 59 के बीच में ये रहेगी। और बीपीएल की बात करें तो इसमें 53 टू 55, ओबीसी की बात करें 56 से 58 के बीच में इसकी कटअप रहने वाली है। और बीपीएल की बात करें इसमें तो 52 टू 54 और एसटी में आपकी पोस्टें कम है तो इसके थोड़े से हाई रहने के चांसेस है, तो 57 टू 60 इसकी कटअप रहने वाली है। और इसमें बीपीएल में तो एक ही पोस्ट है एसटी बीपीएल की, तो इसमें 58 प्लस अगर है किसी के तो वो सेफ है। और अदर में अगर आपके जो डब्ल्यूएफएफ की कैटेगरी में जो पोस्टें हैं अगर आप उसमें आपके 55 प्लस मार्क्स बन रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं सेफ है। ऑल ओवर अगर मैं बात करूँ तो अगर आपके 60 के आसपास है, अगर आप यूआर कैटेगरी से हैं, 60 के आसपास अगर आपके टोटल मार्क्स बन रहे हैं तो आप सेफ हैं। अगर आपके 50 के करीब हैं तो आप कहीं डेंजर जोन में हैं। तो फ्यूचर के लिए हम यही कह सकते हैं जब रिजल्ट आए तो आप सभी की सिलेक्शन हो जो इसे देख रहे हैं। आगे इसमें हम salary की बात करेंगे। जब आपकी पोस्टिंग हो जाती है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे तो आपको कितनी salary मिलने वाली है। तो जो JE (Electrical) की अगर हम बात करें तो इसमें जो आपकी पे है वो थोड़ी ज़्यादा ही रहती है। तो इसमें आपको पहले जो मिलती थी वो दस नौ सौ बेसिक मिलता था और इसमें तैंतालीस पचास आपको ग्रेड पे मिलता था। तो इसमें जो न्यू सिक्स पे कमीशन के अकॉर्डिंग इसमें आपकी जो salary रखी गई है वो है forty six thousand wait forty six thousand आपकी जो salary है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपको मिलने वाली है। तो इसमें आपके एडिशनल जो अलाउंसेज होते हैं आपके वो भी ऐड हो जाते हैं, लेकिन आपको कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपको इसका फोर्टी सिक्स थाउजेंड का सिक्सटी परसेंट मिलता है। और वो सिक्सटी परसेंट कितना होता है? सिक्सटी परसेंट आपका अगर हम इस छियालीस हज़ार का सिक्सटी परसेंट निकालें तो आपका twenty seven thousand six hundred होता है। तो ये आपको कॉन्ट्रैक्ट बेस पे salary मिलने वाली है। आगे अगर हम बात करें कि इसका रिजल्ट कब आने वाला है तो वो आपको रिजल्ट जो है पंद्रह मार्च से पहले देखने को मिल जाएगा। ये रिजल्ट लगभग तैयार हो ही चुका होगा इस टाइम तक, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है। तो ये पंद्रह मार्च से पहले पहले आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। तो ये थी आज की अपडेट। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको फ्यूचर में हर अपडेट छोटी बड़ी सबसे पहले मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।